जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, बात कर रहे हैं मकर राशि के साप्ताहिक राशिफल की 20 जनवरी से 26 जनवरी 2020 राशिफल की। दोस्तों, आपके लिए इस सप्ताह के आरंभ में आय के स्रोत बढ़ेंगे, आमदनी में वृद्धि तो होगी ही, साथ ही आय के एक से अधिक स्रोत आपके लिए खुलेंगे। पुराना रुका हुआ धन वापस मिलेगा। जो भी आपके पिछले अटके हुए काम थे उन कामों को रफ्तार मिलेगी, वो कार्य पूरे होंगे। इस सप्ताह आप धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। सप्ताह के अंत में ग्रहों का गोचर और भी ज़्यादा मजबूत रहेगा, जिससे आपकी सभी योजनाएं सफल होंगी, आपके किए गए कार्य सफल होंगे। इस सप्ताह दैनिक कार्य व्यापार में और मेहनत करें ताकि लाभ और ज़्यादा हो और आपके लिए व्यापार के ज़्यादा स्रोत खुल सकें। सप्ताह के मध्य में भागदौड़ थोड़ी ज़्यादा रहेगी। अब व्यय अधिक होंगे। विदेश यात्रा के योग बन रहे हैं, जिससे आपको आर्थिक तौर पर बहुत ही बड़ा फायदा होगा। घर में कोई मांगलिक कार्यक्रम भी इस सप्ताह हो सकता है और उस कार्य में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। सामाजिक कार्यक्रमों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। सप्ताह के अंत में ग्रहों का गोचर होगा। 24 जनवरी को शनि अपनी राशि परिवर्तन करेंगे, जिससे आपकी स्थिति और भी ज़्यादा पहले से मजबूत हो जाएगी। दोस्तों, एक दिन ऐसा है सप्ताह का जिसमें आपको महत्वपूर्ण निर्णय लेने से बचना है, महत्वपूर्ण कार्यों को अंजाम देने से बचना है, कहीं भी इन्वेस्ट करने से आपको बचना है। दोस्तों, सप्ताह की वो तारीख है 23 जनवरी। 23 जनवरी को आपको अपने महत्वपूर्ण निर्णयों को टालना है, किसी भी नई योजना पर काम नहीं करना है और इसी के साथ अपने स्वास्थ्य का और वाहन चलाते समय विशेष तौर पर सावधानी बरतनी है। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।